आज की क्लास में मैं आपको गौसट लों का डेरिवेशन पहले दिखाता हूं कि आप एक इंप्परेंट चीज़ सीखेंगे कि आपको समझ भाफिछ मेना चाहिए की कोसे नहीं पहाँ गाप यह से माल लेते हैं कि वी टेक एनी अर्बिटरी फ्रोसर्फिस यह मने कोई भी आर्बिटरी शेप का प्लोसर्फिस ले गया है को सोच के नहीं बनाये जैसा मन क्या वैसा बना दिया है अब टॉस इसको फ्रोस दिखाने के लिए बैसिकली नहीं यहां पर शेडिंग कर दे लो कि अब इस अब अपको यह शास नो कि खाली यह मगजब बॉबन सब्सकेइब करना लग गया उसी अप्लो सर्फसे इस लो सॉफसेस्ट्रीरी तिक तक है उसी को मैं लेतमिने आपारण वाकॉशिन सपिस इस बांदरी इस वाउशिन सपिस नृशिन सपिस और माल लेते हैं कि हम ने यहां पर एक वाइन चार्ज अंडर प्लस की अब इसकी वज़े से इस इर्रेगुलर सर्फेस में फ्लक्स कितना है गॉसस लॉक इतना केता है क्यूब आपसलों नौट यही तो प्रूफ करना है मुझे यही प्रूफ करना है ना मुझे तो मैंने क्या कि यहां पर एक आर्बिटरी लोकेशन कोई बीए पूसिशन पर चले जाते हैं लेश्ट से कि मैं एक आर्बिटरी पोजिशन ऑन दी सर्फेस चला गया एंड यहां पर एक छोटा से एलेमेंटल एरिया चूस कि हमें यहां पर अगर आप देखोगे तो यह एलेमेंटल एडिया के साथ आपका एलेक्रिक फील्ड जो है मतलब एस सर्फेस पर नॉर्मल नहीं है दिख रहा है तो यह आपका इलेक्रिक फील्ड आएगा यह बिसीकली पॉइंट्सार्ज की वज़े से आप निकाल रहे हो में तो यहां से अगर डिस्टंस यह इस इस माल लेते हैं यहां से आरहे हैं तो उस एलेक्रिक फील्ड की वैल्यों हम आप डिस्टंस पडिक इसके साथ इसके साथ हमें फ्लक्स इस निकालना है तो इस एंगल को अमाल लेते हैं यह इस प्लेनर आ अंगल ही है तो आगर मुझे डिपाइट सुछ तो लेना पड़ता है इसको नेंट सकते हैं है डा कॉस सब्सक्राइब अपड़ता है तो लेना पड़ता है यहां पर हमारा वह पॉइंट चार्ज है प्लस क्यों एंड इससे यहां पे एसा एक इंक्लाइंट सा सब्सक्राइब इसा सब्सक्राइब खोड़सर औरगवण गड़सर और इससा है तो इस ही में हमने यहाँ पर इधर थोड़ा से इंक्लाइन करके दिखाए यहां पर एलेक्रिक फील्ड हमने डिली आउपट दिखाए था ऐसा इस पर हमने इलेक्रिक फील्ड को है सब्सक्राइब और अगर प्रोजेक्शन लोगे इसके पॉपेंडिकल तो कुछ ऐसा दिखेगा आपको यह वाली जो शेड़ेट रीजन है इसको कह सकते हैं इस दीए कॉस्टीटा होगा इस ज्सते आढने सब्सक्राइब अगरों उसके हैं है क्या सकते हैं थे , खूर तो यह पिए सब्सक्राइब और सब्सक्राइब 350 प्र्सका natal इस ऐ मान सकते हैं यहां पर क्ता यहां सब्सक्राइब कर घृ वाएbut तो अब हम क्या कर रहे हैं यह जो फ्लक्स का एक्स्प्रेशन था उस फ्लस्ट के एक्स्प्रेशन उसको सब्सिचूट कर दे तो अब मैंने सब्सिचूट कर दें इन्टू आर स्कूर इसा लिख सकते हैं एक इन्टू आर स्कूर अगर आप नोटस करूंगे एक इंट्रेसिंग चीज़ आर स्कूर कट गया है पूरा दिख रहे हैं तो अगर देखोगे डिफाइ की वैलिव इस इस कमिंग और वी क्यों डिवाइड वाइड वाइड फॉर पाइपसलन नॉट एंट इंटू ओमेगा तो अगर मुझे टोटल फ्लक्स चाहिए टोटल फ्लक्स तो क्या करना पड़ेगा मुझे इंटेग्रेशन ऑफ दिफाइ इसको जब आप करोगे तो क्यों फॉर पाइपसलन नॉट एंट इंटिग्रेशन ऑफ दिफाइड वाइगा आपको यादे कि मैंने आपको एक चीज़ बताया थी किसी भी क्लोस सर्फिस का जब आप इंटर्नल किसी भी पॉइंट से लोजाइं टोटल सॉलिड एंगल काल् इस इस सबक्राइब देखो इससे अब देखो दिनॉमिनेटर का फॉर पाइड निवरेटर का फॉर पाय कैंसल अभा है निए तो नेट फ्लक्स कितना या जो आया अदो आया जैसे यह एक पॉइंट चार्ज के लिए है वैसे ही मल्टिपल प्उइंट चार्ज रफो तो अ कि अंदर में जितने भी चाज़े से सब के लिए वैसे चुई 1 प्लस Q2 प्लस Q3 क्यू नेक इन गोजट वाइपसिल मौट लिख सकते हैं नहीं कर सकते हैं तो क्या फर्ग पार पड़ता तो भी देख लेते हैं बालने अगर छोटा तो क्या फर्ग पार पड़ता यहां पर हम नेक चार्ज रखा है माल लेका है यहां पर हम नेक चार्ज रखा है यहां पर अब इस सर्फिस पर मैं दो जगा इन्टरी आपको आपको यहां पर नॉर्मल अगर सर्फिस का ड्रॉकर तो कुछ ऐसा आएगा यह देखो इस नॉर्मल बी एवन के लेते हैं और यहां का एलेक्रिक फील को हम इवन कह लेते हैं सिमिलरी यहां पर जहां पर एक्षिट कर रहा है यह फील वहां पर सर्फिस पर नॉर्मल लेना है ध्यान रखेंगे तो यह आउट्वर्ड नॉर्मल ड्रॉकिया दिस बी एटू और यहां का इलेक्रिक फील इस एटू अब एक चीज़ सोचके देखो एग्जाक्ली सेम तरह का कैल्कुलेशन जो यहां पर किया हमने जैसे यह जो रांडम सा लोकेशन लिखे किया सेम कैल्कुलेशन तो यहां पर भी आने वाला है बस डिफ्रेंस यह होगा देखो कि एटू वाले लोकेशन पे तो एंगल जो ए और एरिया के बीच में वह एक्यूट है देख रहा है आपको जितना सॉलिड एंगल एवन की वज़े से वहां पर फॉर्म होगा मतलब वह चोटा सा सर्फिस डी एवन पर फॉर्म होगा उसमें जो डॉट पूड़क के साथ सब्सक्स आएगा एटू वाले के साथ डॉट प समझा रही है तो नेट फ्लक्स यहां पर कितना आया जीरो है नहीं है तो इससे आपको यह पता चलना चाहिए कि एवन डॉट दी एवन अगर यह कल्कुलेट करोगे एड प्लस एटू डॉट दी एटू कल्कुलेट करोगे तो अंदर वाले चार्ज यहां से यह वाला जो स्टेप आया था हमारा यह स्टेप जो आया था इस स्टेप में देखो और होने के पीछे रीजन कया है है जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इन्वर्स हुस्क्वैर कC disent पॉइंट चार्ज से जो इलेक्ट्रिक फील्ट थी वह इंवर्स स्क्वेर्ड नहीं इंवर्स क्यूब था तो क्या यह डीफाई की वैल्यू आरके इंडिपेंडेंट आती नहीं आती तो उस इस केस में क्या फ्लक्स की वैल्यू को चार्ज इंप्लोस बाइपसलों नौट कर पाते लिए नियुकर अधियों अधियोंडेस्टैंड यह समझाइए सभी को ठीक है तो आप यह यह आधर रखना कि किसी ने अगर आपसे पूछा कि अगर हम कूलम्स लॉव देखते हैं कि कुछ भी दे दिया उन्हें कुछ भी इन्वार स्कॉर को छोड़के कुछ भी दे दिया है तो उसकेस में आपका गॉस लॉव वैलिड नहीं होगा डिडीओ अट्रेश्टैंड इस एवरीबडी इस सर्ट इस स्टेप से इस स्टेप से आपको पता चला कि फ्लक्स डीफई इन्वे फिंडिव नहीं डिफेड इस तरहन कि अगर कि एडांगे तो रॉड़ कि आपका गॉस लॉओ रॉप इड़। only if only if the field of a pointer follows inverse square law inverse square law ठीके स्कुद्यान रिखेगा एम स्कुद्यान भी करके रखेगा ता क्या पुद्यान रहे इतना याद रखिएगा इतना तो याद रख सकते हैं आप यह भी याद नहीं रख सकते हैं ठीक है चलो ठीक है भी आगे बढ़ते हैं चलो भी अब प्वेस्टन सुट्व करते हैं यह तो डेरिवेशन बेसिक लिए आपको दिखाना दा अब इसके फॉर्टर क्वेस्टन स्वाल करते हैं आजाएं आजाएं मान लेते हैं हमारे पास यहां पे एक स्क्वेर प्लेट हैं और इस स्क्वेर प्लेट के प्लेन के पर्पेंडिकुलर सेंटर से ठीक ऊपर यहां पर एक पॉइंट चार्ज रख दिया है इस पॉइंट चार्ज मान लेतने प्लस क्यों और यह वाली शीट पूरी की पूरी उनिफॉर्म ली चार्ज कर दिये और यह उन्होंने दे रहते हैं इस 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 स्क्वेर प्लेट यह मेंचिन कर देते हैं इस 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 square plate of side length L side length L with uniform surface charge density sigma, surface charge density sigma and a point charge placed, point charge Q placed on the axis at a distance of L by 2 from center, from center, find electrostatic force of interaction between them, electrostatic force of interaction between them, this is how much you can calculate, okay, let's start doing this, let's see how we calculate this, I will draw a little two dimensional view, if you can see how you can see this, this is the plate here, and this is the plate, and here we have a charge here, here we have a charge, this is the charge, this is the plus Q, and obviously this is our positive charge, we have to calculate this, so let's say we go to a random location and we have to choose a random location, we have to choose a random location here, this is our distance, here we have a elemental area, here we have to choose a elemental area, this elemental area is d-a, so the charge is d-q, d-q, d-q which is d-q which is d-q which is d-q which is d-q which we have to take, sigma into d-a which we have to take, addition to the data point-charge, this is the field of point-charge, okay, exactly same scenario, exactly same scenario, here we have electric field, we have exactly same तरीके से आप e due to q दिखा सकते हैं तो इस दोनों का अगर electric field आपको पता है तो dq charge से multiply करने पर आपको force df भी मिल जाएगा तो यहां पर देखो मैं df force दिखा रहा हूं so df की जो value आएगी चार से हमने field को multiply कर दिया तो this becomes df इसका मतलब है इधर से अगर आप देखोगे तो this becomes df cos theta क्योंकि यह अंगल थीटा यह है इधर से भी सेनारियो और इसल भी also df cos theta तो indirectly अगर देखोगे तो हमें df cos theta का integration करना है क्योंकि df sin theta का vector sum 0 आजाएगा देख रही आपको समझारी सभी को यह सर तो f net निकालनी है तो क्या करना में integration of df into cos theta कर लेना है अब values को substitute करते हैं df मतलब जो charge dq है इसके साथ electric field of point charge multiply करनी है और इसके साथ फिर cos theta को भी multiply कर देना है ठीक है यही है यही है ठीक है अभी dq की value substitute करें जिसली सिग्मा इंटु डी ए एंट इंटु कॉस्ट थीटा सिग्मा तो constant है ना प्लेट के लिए वो तो एक जगा से दूसरे जगा जाएंगे तो चेंज नहीं करेगा वो प्लेट के लिए constant उसने कहीं रखा है ठीक है तो सिग्मा को में इ इंटु डी एंटु कॉस्ट थीटा गया है कि आप इसको पहचानते हैं यह क्या है इडी ए कॉस्ट थीटा क्या है देखो इसका elemental एरिया का भी direction किस तरफ था इसका मतलब है यह जो एडी ए कॉस्ट थीटा है यह छुट है यह दून एक है व्हम आप कर रहें इस ब्लक्स nor कोर सिटा आप द गफ्री अवेन कर दो हो okay एंड उसके साथ यह तो आपने लिए उसकाने निएट कोन Tier से नहीं किया इसका आपसी सिगम्सी करी इन्टू छेट देटल लगा कि अगर आपको इस तरह से अचल्प सेनारियो दिखें किए क्वाइं चारज और उस पॉइंट चार्जी नीचे में एक कोई बी प्लेट लगा दिया एक उसके उपर यए और फोर्स निकालनी है जो मल्टिप्लाई किसे से वाइनल उससे वाइनल जाएगा अब यह काम तो बहुत ही आसान है यह तो आपने अल्रडी किया है अब देखो इसमें डाइमेंशन उसने कैसे दिया है साइड लेंथ उस स्क्वेर प्लेट का एल है और चार्ज को हमने प्लेस किया है अट डिस्टेंस एल बाइटू फॉम दी सेंटर इसका मतब हाइपोथेट होता सर समझारी सभी को यह नहीं आ रही है यह सर यह देखो है यह तो दियावा नहीं था यह मैं बना रहा है से इसको डॉटेट कर देता हूँ कि अगर्ण पर दिख रही है सभी को यह बॉडी सेंटर दिख्या तो यह सब्सक्राइब कि इस था पर एक सर्फिस का फ्लक्स कितना आगा है क्योब आइस एक सब्सक्राइब राइट यह ठीक है तो हमारा आंसर क्या जान अची आपर तो अट वह लागा सब्सक्राइब को न क्यों सब्सक्राइब को अगोर्ण आगे बढदें माल्यक पेश्चन ऐसागा हुआ है the electric field in space is given by E vector equal to A x i cap plus y j cap divided by x square plus y square where A is a constant and x comma y they represent the x y coordinates the x x and y coordinates x and y coordinates respectively find the flux of the field through a sphere of radius are centered at origin यह आपसे पूछा है अब यह सबना थोड़ी टिपिकल क्वेस्टेंस हैं जो आप कन्वेंशन तरीके से नहीं करते हैं आपको थोड़ा साइस में कुछ डिफेंट सोचना पड़ता है और पहली चीज़ है कि आपको mathematical equations अगर ऐसे दिये हुए है मतलब electric field को ऐसे vector form में दिया है तो इसको analyze करना आना चाहिए आपको कि यह किस तरह का field है मतलब what kind of field is this मतलब कि क्या किसी तरह का symmetry है या नहीं इसमें यह चीज़ पहले आपको visualize करना पड़ेगा तो अगर मैं ऐसे सोचूं कि अगर माल लेते हैं कि कोई भी space since space कह रहा है इसका हूं तो three dimension की बात कर रहे हो तो three dimension में अगर मैं कोई arbitrary point x y z choose करता हूं तो यह electric field z coordinate पर depend नहीं कर रहे है यह समझा रहा आपको यह सबको समझा रहे है electric field z coordinate पर depend नहीं कर रहे है समझा रही है सभी को इसका मतलब अगर ऐसा सोचें देखो एक बार मैं आपको दिखाने कोशिश करता हूं जैसे यह सोचो अगर माल लेते हैं कि यह pen mirror z axis है ठीक है यह z axis है तो अगर मैं यहाँ पर खड़ा हूं यहाँ खड यह तो आपकी चेंज नहीं होगी ना मैं तो सिफ जड़ चेंज कर रहा हूं समझा रही आपको आइए इसका मतलब यह z axis के बाउट एक symmetrical field है ना कह सकते है यह जड़ आक्सिस के बाउट symmetrical field है यह axis symmetric field है यादे आपको symmetric कुछ symmetric condition समझाये थे आपको तो यह axis symmetric field you know represent कर रहा है यहाँ पर समझाय रही है तो यह axis symmetric है अब उसमें भी कुछ प्रिक्लरी ध्यान देने की कोशिश करो जैसे अगर माल लेते हैं कि हमने यहाँ पर एक डाग्राम करें एक बार जैसे माल लो कि यहाँ पर हमने यहाँ पर एक सब्सक्राइब कर लिया ठीक है और यह इस एकसिस के रिस्पेक्ट में पर लेता हूं यहाँ पर एक सब्सक्राइब कर लिए तो अगर मैं आर वेक्टर का वैल्यू लिखूं आर वेक्टर का वैलिव तो क्या यह एकस आई-काप प्लस वाई-जे काप है बताओ मुझे देखके अभी देखो तो यहाँ पर उपर का एक्वेशन क्या एलेक्रिक फील्ड इसका मतलब है रेडिली आउटवर्ड डिरेक्शन में है देखो तो समझ आई आपको डिडिव अंडर्सांड इस समझ आ रही है ना एक दाव बेसिक चीज़ से को तो इससे अब आपको क्या पता चल रहा है कि एंटू आर वेक्टर डिवाइडड़ रसक्वेर एससे लिखकर को डिए एससे लिखा जा सब्सक्रीं एस इस ए वाइर एक्टर वेक्टर डिवाइड़ बाइड वाय एससे लिख सक्ते है लिख सकते हैं इसका मतलब यह हो गया A by R into R cap रहीट इसका मतलब electric field is inversely proportional to the radial distance R and is radially outward with respect to Z axis समझाई आपको समझाई आपको सो यह क्या हो गया this is axis symmetric and specifically यह आपको पता चल रहा है as electric field is inversely proportional to R ऐसा field कब आता है एक लाइन चार्ज की वज़े से याता है यादे आपको टू के लामना वायार रिमेंबर राइट एलेक्रिक फील्ड इन वर्सी प्रपोर्शनल तो सिर्फ और सिर्फ एक ही तरह का चार्ज के लिए आता है और वो है आपका एक लाइन चार्ज की वज़े से क्योंकि यह जैसे जैसे आप access के साथ मतलब z-axis के साथ आप radial distance आगे आर आर बढ़ाते जा रहे हो वैसे वैसे इन वर्सी परोश्रड वर्पी घर्ती जारहे है जो आजिए से लेक्रिक फील इनवर्सी परोश्रड वार्ट कम्साओ अवली वहर्ट वर्थ इस तिस इस दिसस्कम्साओ for for long uniformly charged uniformly charged रॉड थस दिगेवन फिल इस फॉर दिगेवन फिल्ड इस फॉर लाइं लाइं लाइंट आपको समझ आई यहां तक बाद यहां तक बाद समझ आई ठीक है अब आता है ठीक है अब हम एक अच्छी चीज देखो सुचने कोशिश करते हैं उसने हम से पूछा था फ्लक्स थुर स्वियर स्वियर के थूफ लुचा है इसको थोड़ा सा अगर अनलाइज करने कोशिश करो को थोड़ा मुश्किल लगेगा आपको जैसे ऐसे करवा जैसे सिकर दो इस तो माल लेते हैं हमारा जट आक्सेस है इस इस आक्सेस एंड यहां पे एक स्वियर है यहां पे कहीं इसका सेंटर है फील्ड जो है वह आपको डिरेक्शन में पता है इसके रिस्पेक्ट में रेडिली आउटवर्ड फीलाइन निकल रही है इस वायर के रिख मतलब Z-axis के रिस्पेक्ट डेटली आउटूर्ट फीलाइन से थोड़ा सा पेशेंस तो कि मैं एक पर डियाग्राम कर लेंगा सेनारियो यही वाला सेनारियो आपको पूरा का पूरा रीजन में आपको दिखना है इस तो समझ आ गया अब इस स्फियर की तुरू फ्लक्स निकालने के लिए मैंने क्या किया मैंने ऐसे सोचा कि अगर हम क्यों ना इस स्फियर के चालों तरफ एक्जाक्ली इस स्फियर का डायमेटर के जितना हाइट का एक सिलिंडर ड्रॉ कर लेते हैं देखो ऐसा कि अगर की इस स्फियर के लिए यूजर के लिए थावाज कि यह कर दो दो खिए अब एक चीज मुझे सोच के बताओ जितने भी फीलाइंस में अगर इस स्फिर के थूप पास करता हुआ दिखा रहा हूं क्या यह सारे फीलाइंस इस स्फिरिकल सर्फेस को भी पास कर रहे हैं क्योंकि यह फीलाइन स्फिरिकल है और मैंने स्लेंडर का हाइट इग्जाक्ली उतना ही चूज किया जितना डामेटर ऑफ स्फिर रहे हैं डिद्यू अंडिस्ट इस से अड्वांटेज क्या हुआ मेरा अड्वांटेज अब यह हो गया कि फीलाइन मुझे सिलेंडरिकल सर्फिस के वाल पे हर जगा पर पे हीलाट ठी करेंट इगा धीलाटबराग है यह थिए तस इओ बीलाट निस फिलाट ऑ्द ऑ्दिस्ट्ट इड मार्ट इसर्वांट आशर एड áreas स्ज01 इंडर को गया फ добр दाफिल्सू झाइलैस्ट बीलाट व्लाट इन दिख्ज वलाट वीलाट ऑ्ला will also intersect intersect the surface of cylinder surface of cylinder and these field lines field lines are perpendicular to surface of cylinder as well perpendicular to surface of cylinder as well and just say you have to go directly to the netflux so simply into the into possible zero degree and integration over the wall and a right so तो और इसमें एलेक्रीक फील की वैलुव अपने कितने निकाली थी एलेक्रीक फील की वैलुव वस लेको एवाइब आर था मैंनी चुट में था ना एवाया दिख रही आपको आश्च अब आपको इसको यूस करो आप इस इस एडाय आर एंड इस निज्टीप्लाइब यह इस पूरे वाल पेलेक्रीफिल गॉस्ट रहेंगे नी क्योंकि आर दिसन्स अंवेड अश्मिन एंड्य कल वाल के साथ सट्स्टैना वार पिस अवार बिस प्राइब सो यह आरापी फिक्सरेथिस आर इस फिक्स्टैन्स अट एड्री पूंस अड्लों और आप्न वाल अच्छा स्फियर का उभी अपनाड तो यह आर की वैलियो आरी की वैलियो इस का अपको तो अब यौ अ अब यूर आपका बहार निकल गया एंड इंटेशन सिम्प्ली डी अगा बज़ गया तो दिस विकम्स ए बाई र और निंटेगरेशन दी मतलब तू पाई आर इंटो एल एगा एगा येस और यार कैंसल आटो क्या एनियो गई है तू पाई इंटो एल दाट इस जी आंसर अच्छा एल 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 इस लेंथ फी चलिंडर लेंथ फिलिंडर कितनी है तू आरे उसको लेते हैं तो दिस लाँ तो इस तो पाई एंटो तो वाट विकम्स फोट पाई एंटो अधार इस यह सब्सक्राइब अच्छा जब हमने एक चीज सोच के देखो जब हमने अल्रेडी यह डिसाइड कर लिया था कि यह लाइन चार्ज का फील्ड है तो लाइन चार्ज का लि यह इस एकुल्ड तो एवाय आ रइट तो लाइं चार्ज जें चृश्च अन्देर कितना है इस नहीं कितना है तो वो भी तो कर सकते हैं यह इसको और करके लिग निता हूं है once we decided once we were clear that given field was for a uniformly charged rod uniformly charged rod हम यह लिख सकते थे कि a by r is 2k into lambda by r जिसका प्लाम्दा भाई 2 pi epsilon not into r भी लिख सकते हैं so यहां से आप तो पता चल रही है कि lambda is 2 pi epsilon not into a and therefore flux अगर नेट चाहिए था स्वेर के थू so that will be charge enclosed divided by epsilon not so that becomes lambda into 2r and that divided by epsilon not they got p value आगे फिर से वही so 2 into 2 is 4 4 by epsilon not to cancel out 4 by a into r देखे पिछली बार भी वहीं आए दिखे आपको कि सब्सक्राइब को समझ आ रहे हैं कि सब्सक्राइब को जैसे इसमें जैसे मैंने इसमें इसमें कंसेप्स इखाया आपको कि अगर x i cap y j cap divided by x square plus y square दे रखा है तो यह axis symmetric था अगर supposedly field आपको ऐसा दिया होता x i cap y j cap plus z k cap and divided by x square plus y square plus z square अगर ऐसा दिया होता तो क्या होता वो क्या होता रेडियली symmetric हो जाता है ना मतलब spherically symmetric हो जाता है समझा रही है क्योंकि उस केस में position vector आपका z code मतलब x y z तीनो में ही आप you know तीनो direction में मतलब position vector अगर आप चूज करते तो कोई भी arbitrary point का position vector आप क्या चूज करते x i cap y j cap z k and वही direction तो आपको field का दे रखा है इसका मतलब हर एक जगा पे जो field होता वो क्या होता रेडिली आउटवर्ड फॉम ओरेजिन होता एक्सिस के रिस्पेक्ट में नहीं होता और जिन के रिस्पेक्ट में रेडिली आपको तो एसको पी तो उस if the field was given as e vector is equal to a into x i cap plus y j cap plus z k cap and divided by which big value will be x square plus y square plus that square the area a ticket then such a field is spherically symmetric, spherically symmetric field, symmetric field, q, since if, if we choose a random point, random point x, y, z, its position vector, position vector will be R vector equal to xi cap plus yj cap plus zk cap and therefore electric field can be written as a into R vector and divided by this will be R square. So this will be a by R into R cap. But fishly wala r cap is expression to the same. The first time A by R into R cap is on the same, but this is R vector which we have chosen to do xy plane. That is the axis of respect to symmetric, but it is chosen to be three dimensions. So what is this basic? What do you think of origin of respect to symmetric? Do you understand this? Yes, sir, तो इसकेस में अब आपको अगर आपको फ्लक्स निकालना होता इसके लिए तो आपको इस पार आपको मतलब सिलिंडर चूज करने की जरूद भी नहीं थी क्योंकि अगर सोचो मैं अगर ऐसा एक सिट्वेशन दिखाता हूं जहां पर तीनों कोडिट आपको सब्सक्राइब कर एक इस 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 पिए यहां पर हमारे सफेरिकल सफेसे एदि यह श्री श्रीज और इस स्फिर ने फ्लक्स पुछा था इसका प्रख्स बताओ कितना है इस स्फिर ऑफ इस अधिसार थे कर दो एप सोचों कि और ये स्वेर में श्मीटो इसमें आप नॉर्मल ओविक्टर तो सरुस्ट के परपेंटिक्लर भी होता ना यह हो घॉटा और है न क्योंकि एलेक्रिक फील्ट के साथ हमेशा हर जगा क्या हो गया इरिया वेक्टर के साथ तो इससे अगर नेट फ्लक्स आपको निकालनी होती फ्लक्स नेट निकालनी होती तो सिंप्ली क्या करते है एंटू डी ये का कश्lef गाल कर लेते हैं को इट जाता है अचार मतलस के फ्लक्स पर मुं फटक्रट यप संव घरेक सैप्ल के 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 कष य कव जज कर दे रखा है तो आप है यह सर सर नहीं थे चुछ नहीं है टुछ नएटिस मुटक्व जट्व नेक्स ताइप आफ फ्वेस्टियुएशंग दिया वहा सबस्क्रिण a region of space where electric field is given by E vector equal to E0 by L square into X square I cap where E0, L are positive constants and X is the X coordinate of the point coordinate of the point and you asked find the volume charge density volume charge density at a location X Y Z X Y Z coordinate volume charge density you have to take out the electric field values in this question is the first thing to notice is that what is the direction of electric field X axis I cap K cap. I cap. So you can see the field along X axis. Field along X axis and mathematical equation to be dependent dependent only on only on X coordinate. तो volume charge density भी जो आईगी, volume charge density वो सिर्फ और सिर्फ एक्स पर डिपेंडेंट आईगी नहीं Y और Z पर डिपेंडेंट नहीं आईगी समझा रही है आप तो ये सर्फ तो वोल्यम चार्ज देंसिटी सिर्फ और सिर्फ एक्स पर ही अब क्याने देखो कि अगर माल लेते हैं कि हमें अगर सर्फर्ज चूस करना होता है जैसे मैंने आपको बताया है कि आप जब बढ़े लिए इसका थिकनेस बहुत चोटा लेना पड़ेगा थिकनेस इसलेगे चोटा लेंगे क्योंकि आपको एक लोकेशन डेंसिटी आपको निकालनी है तो मैं ऐसा ही कर रहा हूं लेट से कि हमने एक सिटुएशन लिए रखा है कोटने अक्सेस बना लेते पहले कि हमारी एक सब्सक्राइब यह यह एक सब्सक्राइब और मैंने क्या कि यहां पर दो सर्फिस मानलोग बनाए है यह एक सर्फिस है इसके पैरलल एक और सब्सक्राइब बहुत ही क्लोज बहुत ही क्लोज मतलब निग्लिजिबल सेपरेशन पर मानुस को कि यहां से इसको थोड़ा सब्सक्राइब कर देते हैं थोड़ा सब्सक्राइब कर लिए हमारे लिए यह ने दिखर है अपको घिखरी है यह जो प्लेन चूज किया है यह ला जो लेफ और साइड वाला प्लेन है यह लेफ और साइड वाली प्लेन अलोग एक्स एक्टिवल फॉट एक्स ओवली देएससद गानकर आगे मन दितकने सब्सक्राइब टो इसके लैड फेज पर फील्लोंगा वह इन्वर्रेGroup ह Kathy तो इसका left face पर फिल्ड का टेरेक्शन इंवर्ड से करेक्ट है लेट फेजब ओंगा वो फिल्ड होगा तो यह एंटरिंध और फील्ड अब टेने यह सबहुत है तो फ्रति एलेक्री व्हान लेते हैं तो राइट फिल्ड को मानने हैं या ईसे थाम लेक्ट जादा मानना पड़ेगा मैं समझारी सभी को तो यह तो यह वाली लेकर फील को मान लेते हैं इप्लस बीए है बट एरिया दुनों का सेम है या डिफरेंट है आप दो अगर्में एपल्कॉलेट करता हूं तो क्या लिखेंगा फ्लक्स एक्जिटिंग माइनस फ्लक्स एंटरिंग यही लिखेंगा लिखेंगा यहीं नहीं नेट-फ्लक्स को कैसे लिखता हुआ चार्ज इन फ्लोज मतलब BQ इन लोज्थ एंड डिवैड बाइट अप्स अग्याटिक है माइनस ऑफ एंट इंटुए लिख सकते हैं आप इंटुए तो इंटुए तो कैंसे लिखते हैं यहां का चाज स्विक्रा दीक क्राइब के श्यूर्ट इंटुए मौन सकते हैं g लोकेशंट एक्स पर चाज लेटें हैं और location x से x plus dx पे जो density होगी और मुस्ट तो constant बान सकते है ना उसको तो यह density के साथ हमें इसको वॉल्म को multiply कर लेना चार्ज इंप्लोज मिल जाएगा सो density into area into thickness देखो सही है divided by epsilon not कर लिया and that will be equal to d e into a हो गया एक interesting चीज़ नोटिस को यह a और यह cancel out हो गई है तो density at location x आपको निकालनी थी यह हो गई है d e by dx into epsilon not यह rather ऐसे लिखले इसको एक स्टेप बढ़ा देता हमें रुखिए अगर आप देखोगे तो यह वाली quantity x से आगई है this is rho x by epsilon not दिख रही है आपको अगे है अगे है अगे है तो अभी अगर आपको density at location x चाहिए तो क्या करना है बस epsilon not के साथ आपको d e by dx को multiply कर देना है अब d e by dx तो निकाली सकते है यह epsilon not and then d by dx of electric field की value दीवी थी आपको e not by L square into x square so e not by L square into x square इसको ले लो इसको ले लो इसको अप्सलिन नॉट इनॉट इनॉट by L square into 2x समझाई सब्सक्राइए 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 को यह सब्सक्राइए इस अपना सब्सक्राइए इस तरह का मतलब यह थोड़ा था द सब्सक्राइए थोड़ा थाद है थोड़ा थाद था था कि आपको देए है धि फील आप और वेक्तर इगवल तो x i cap plus y j cap plus z k cap is given by e vector equal to t0 into r square into r cap find volume charge density at x comma y comma z you have to find out the new this is how much you can find that and I always told you the first thing direction is the right this is what the field is spherical symmetric field yes sir right see you r vector r vector r cap see them this is spherical symmetric field you understand how symmetric field तो अगर स्वेरिकली सेमेट्रिक फील्ड है तो गौशन सर्फिस नमारा कैसा होगा स्वेरिकली होगा ना यह तो पक्ता है कि लिए हो रही है तो अभी क्या करना आपको जैसे अब सोचो यह सेंटर पर मांलोो सीमें औरे सर्फेस चोज किया और से आर डिस्टरस और स्थी पत्ली थिखने गौवट हो यह तिकने को यह अब देखो यह इनर रोस पर फील पर फीड है इंब और फील भी आपकी आटक़ी मिलेका यह देखो यह ऐसा क्योंकि वह एंटरिंग फ्लक्स होई न इस जो हमारा गॉचन सर्फेस है जो गॉचन सर्फेस तो इसमें एक सर्फेस पे एंटर कर रही है और दूसरे सर्फिस पर आप देखोंगे तो बाहर निकल रही है दिख रही है यह सर अंदर का फिल्ड ए है और बाहर का फिल्ड क्या होगा ए प्लस दी होगा होगा तो अगर मैं नेट फ्लक्स उसका फिर से निकालों तो फिर से सेम से नेट फ्लक्स अगर निकाले तो क्या लिखेंगा फाई एक्जटिंग माइनस फाई एंटरिंग यह नहीं तो डिफ्रेंस प्रेट करेंगा तो इसको भी प्लस D is the field एन एरिया के लिए एसा लिख सकते हैं क्योंकि इनर वाले की एंट्व मानरों मार्न एंटु एक सपते हैं ने सभी है समझाई सभी को तो अब क्या करोगे यह को कैसे लिखोगे देंसिटी इंटु एरिया इंटु थिकने से करेंगे असवाइश करेंगे देंसिटी इंटु एरिया इंटु थिकनेस डेंसिटी इंटु वॉल्यूम करना आए वॉल्यूम उसका एरिया इंटु थिकनेस सकते हैं कि थेकनेस बहुत काम है और दिए प्लस डीदी ए एद माइनस ओफ यह यह देख लोगी पर चेक करो आए यह यह तो कैंसर हो गया हो गया हो गया है सब्सक्राइब इस वेरी स्मॉल यह नो चेंजिस के प्रोड़क्ट हैं तो इसल भी नेगलिजिबल अब अगर यह नेगलिजिबल है तो आगे फ़र्द बड़े तो रो इंटू एडियार डिवाइड बाइब अप्सलिन नौट दिस इस इंटू दी ए अनद प्लस ए इंटू सरी तस ए इंटू दी ए ठीक है आसर एंड देफोर अगर आपको डेंसिटी चाहिए तो क्या करना है अप्सलिन नौट बाइए एंड देन ई इंटू दी एवाइडिया एंड प्लस ए इंटू दी वाइडिया क्लिए रहे है अब अब एरिया कितना चूज के आपने फोर पाई आर स्कूर किया है ना रहीट एरिया हमारा 4 पाई इनर सर्फेस को हमने चुज किया था एरिया वस फूर्पाई रसकूर उसको यूस करो तो यह जाएगे अपसलन नौट डिवैड़ेड़ेड़ फोर पाई रसकूर इंटू एक वैलिटी इनॉट इनॉट इनौट इनौट इनू आर स्कूर एन यहां पे कि देखो चेक पर एक बार के रहे है कि यह आर स्क्वेर यह आर स्क्वेर यार स्क्वेर कैंसल ओट होगी और यहां पे आ रही है ऐग लीवाइब लुक्रा की एक रही है यहां पर डी बई डी बाइडियर के जगाएड वही तभी वही सोच रहा था कि पुछ एक्स्प्रेशन तो बढ़ तो दिख रहा है यहां पर यहां पर आप यहां यहां पाइड यहां पाइड यहां पाइड यहां पी एड़ देते हैं यह फोर पाइड तो यह बच गया आपके पास इसका मतलब कि जैसे चाइड तो इसका मतलब की जैसे चार देन्सिती तो कॉंस्टेंट होगी हर जगा ऐसा कोई मतलब नहीं है ना जैसे यहां पे अगर मुझे एक रैंडम सा पॉजिशन है जैसे यह वाली पॉइंट है जहां पे यह वाली पॉइंट है इसकी कोडिनेट में एक्स कॉमा वाई कॉमा जट दे रखी है तो मैंने पूछा बताओ यहां है इसलिए आपको यह समय जाना चाहिए कि आर्ट डिस्टंस पे हर जगा डेंसिटी एक जासा है और पहले वाले में इसलिए पील बॉक्च बनाया था क्योंकि राइट बढ़ेंगे तो देंसिटीं पीज़ें ठीक है और उसने लास्ट में उसने पूछा था इलेक्रिक फि ईसलिए और यसे यसे प्याई फॉट टीफा इंड यसको सब्सक्रम सुछिटाओ मिंगे जा तो इसको लास्तमें यह सब्स्रोलिय चुि अप्चारइल थेजिए जिकों सब्सूलैνο इंटो इंटू रुट रूट रू और रॉब cone एश स्क्टेटव यी are एप स्थाइब कर एट यह ईएजमिनेशन में तो मतलब इडवांस में तो आने के चांसे नहीं तो उसमें एक पूछते हैं तो वो मैं आपको बता देता हूं बट यह ध्यान रखिएगा कि आपके इंजिनेरिंग पड़ते हैं बट मैं आपको जसे एक रिजल्ट की तरह बता दे रहा हूं कि इसमें क्या है ठीक है पॉसेज लौ इन डिफरेंशियल फॉर्म यह सिर्फ कोचिंग इंसिटूट्स के ओल इंडिया टेस्रीज वगड़ा में कई आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हल्प करेगा अदर्वाइस हमारे ज़रूत नहीं पड़ता है क्योंकि जितना भी मैंने आपको दिखाया वह कॉमें से हमारे लेवल कर सकते हैं इसमें क्या होती जैसे अगर आप देखो वे तो हमने जो पढ़ा है बॉसेज लोग क्या पढ़ा है लोग इंटिग्रेशन ओव इडॉट दिए डिए डिए डिखरी है अब क्या करो इसमें वॉल्म से इसको डिवाइड कर दो दो इतनों तरफ डिवाइडिंग बूद साइstyle क्या तो कोई भी ईक lets को लेकर आपने कैल्प्लेट किया। है खुल्यूम है इसका अंदर एक उस्फ वालिब इसको में ब 92 एक टो यह प्वालय हुव्आ इसा को वाल्य से जो जो दिवाइट का रहा है थाफ रहें 2वाट साइट दिवाइद वोथथ साइट by the volume enclosed, volume enclosed by Gaussian surface, Gaussian surface over which Gauss' law was applied, over which Gauss' law was applied. I will write this one by v integration of e.da and this is equal to charge enclosed by volume v divided by absolute naught. इसा लिख सकते हैं क्या? यह वाली टर्म को average density of charges बोली जा सकती है क्या? बोली जा सकती है क्या? उस पूरे रीजन में average charge density अगर आप से पूछे तो क्या करेंगा? total charge enclosed कितनी है and total volume कितनी उन दोने से divide कर दोगे, बोल सकते हैं न? यह सर तुम जा रही है? this is average volume charge density average volume charge density average volume charge density over the entire volume of space अंदर में हो सकता है हर जगा variable but average density हमने यहां पे यह नहीं निकाल रख रहा है इसी में अगर यह elemental volume सोचो अगर बहुत ही छोटा होता if this elemental volume was very very small negligibly small तो उसकेस में यह DV से डिवाइड होता और चार्ज जो होता वो DQ हो जाता होता यह नहीं होता तो आरेचेस में जो चार्ज इंक्लोज होता वो भी DQ होता और DQ by DV वो क्या बन जाता चार्ज दिंसिटी अट दी लोकेशन बन जाता यह नहीं बन जाता इस तरह से बोलने का दिखा रहा हूं जैसे यह इंटिग्रेट करने के बाद की जुरूरत नहीं पड़ते जैसे इंटिग्रेशन ऑफ i.fc दजी अगर डिवाइड करते और तो ऊपर में लीनियर डमेशन का ख्रेर क्योंकि एलिया है और डिनोरमेंटर में लीनियर डमेंशन का स्वेल सब्सक्राइब ग्रेडियंट की तरह कि तरह की ता ग्रेडियन की तरह जो पॉजीशन का ग्रेडियंट के रिपक्ट में आता है यहां पे अगर देखोगे तो यह अलड़ी आया का मैं एक जगा दिखाता हूं आपको ध्यान नी दिया वसे आपने यह देखो यह देखो तो एक पाद ध्यान से देखो तो D E by D X is equal to row X by epsilon naught दिख रही है दिख रही है देखो यहां पर भी देखो वसी चीज़ की में बात कर रहा हूं देखो राइट-hand-side में रोव है अपसलों समझा रही है क्योंकि D Q by D V that becomes row समझा रही है यहां पर एक ओपरेटर बेसिकली हम रिप्लेस करते हैं जिसको डेल ऑपरेटर कहते है या फिर उसमें डेल ऑपरेटर एक such that the volume enclosed, volume enclosed dV would be an elemental volume, then the LHS of the above equation is represented as del.e and that comes out to be rho divided by epsilon 0. this is divergence of electric field. divergence of electric field. this is divergence of electric field and this is volume charge density. volume charge density. this is i cap into del by del x plus j cap into del by del y plus del y to del y and plus k cap into del y del z. इसको बोलते हैं del operator. del operator operator तो obviously इसका कोई dimension नहीं हो गया. operator मतलब कि यह जब आप किसी के साथ लगाते हो तो आपको समझ में आता है कि क्या करना है. तो अगर मैं ऐसे लिख रहा हूं कि del.e लेना है. अगर देखोगे तो फर्स इससे पहले मतबस फर्स वाला जो question हमने solve किया था यह वाला. देखो एक्जाक्ली यह आया था यह नहीं. रो भाई अप्सिलन नॉट इस उपल टो दीवाई एक्साया था? आया था? क्योंकि यहां पर तो सिफ एक्स एक्सिस के लिएशन था, इसलिए मैप्स कर गया था, ठीक है? और यह मैंने आपको analytically समझाया, देखो मैंने वह आपको वह वाला जो law है उसको use करके नहीं दिखाया. समझा रही है सभी को? हाँ sir, yes sir. आप याद रखना कि ठीक है, यह सब इसकी जरुत हमें जही के advance के लिए, preparation के लिए बिलकुल जरुत नहीं पड़ेगी, बड़ अगर आप किसी भी all-in-day test दे रहे हैं, चाहिए वो कोई भी popular coaching institute हो, सबके paper में कहीं न कहीं यह एक बार तो आहीं जाता है, कहीं न कहीं न कहीं आप इसको करके भी निकाल सकते हैं, जो कि हमारा एकदम normal concept है, इसमें कुछ अनोखा नहीं किया मैंने, बट अगर आप time बचाना चाते हैं, तो आप इसको करके भी निकाल सकते हैं, बट इसमें differentiate वगरा करना पड़ेगा, तो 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 आपको कोई बोले किनो की divergence का physical significance का है जैसे आप अगर divergence निकाल रहे हो, तो आप basically क्या find out कर रहे हो, physically क्या मतलब निकलता है, किसी भी field का divergence का क्या मतलब है, तो divergence of field का मतलब हमने RHS में देखा है कि क्या हमने निकाला, पहले हमने DQ निकाला था, DQ by epsilon not and then divided by V किया था, DV किया था, यादे आपको, यादे, DQ by epsilon not and then divided by DV था, यादे RHS में, यादे, DQ by epsilon not, क्या था, net flux था, था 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 था, था, था था, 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 तो उसको हम फ्लक्स दिंसिटी बोलते है, so that is flux density, so divergence of any field physically signifies the flux density of that field, are you getting it, yes sir, था, था, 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 सब्सक्राइब कि इतना काम का नहीं है अगर इतना काम का होता तो डेफिनेटली आपको बता दिता और डीटेल से बताता बट इतना बस याद रखिए कि डाइवर्जेंस के वैल्यू को यूज करके आप चार्ज देंसरी किसी एक लोकेशन पर निकाल सकते हैं चार्ज देंसरी बाइब से इक्वेट कर दो डैवर्जेंस ओफ फील्ड को तो अपको मिल जाएगा फिसिकली क्या इंडिकेट कर रहा है इसको मैं आरे चस्मापको देखके बता रहा था कि आरे चस्में हमने क एक्सप्रेशन में यहाँपर ही मैंने क्या व्ला था बीक्यू लो हाप ब survived को है बूला हा को डीक्यू डिए क्वाइड धाप्सिलन ओड क्या था फ्लक्स तूट्छ वॉल्यमलीम का सर्फेस और फिर फ्लक्स के साथ अपने डीवी को डिवाइड कर दिया तो क्या मेला आपको स्ट्रक्स का डिनियुग मिला कोई वी चीज का पर इनिट वॉल्यम जब आप डिफाइन करते हो तो आपको चाहरे अधर दीनिन तो वही बोल रहें तो उसको एक नाम दिया है flux density बोल रहे है ठीक है ठीक है ठीक है नेक्स क्वेशन करें आंज करहें एक ठीक है करें बोल्ड करें तूढ ये वेचिवर भी क्या हुआ ठीक है इसको माल ले कि हमारा X-axis है X, Y, and E, Z-axis and X-axis है the surface is in Y, sorry, X-Y-10 and E-wally side length 1 row of the L-D-V-A and E-wally side length A-D-V-A and this is symmetrically paced and यहां से अने क्या कर रखा है एक long linear charge पास करा रखा है this is a long line charge this is passing intersecting the Z-axis and is in Y-Z-plane long uniformly charged rod this has a plus lambda का density in Y-Z-plane and this distance आपको दे रखे आसे and they have asked us flux to the plate कितना याईगी आपको फैंपे ने है find net flux through the plate in xy-plane आप देखने में यह डाग्राम तो काफी कॉंप्लिकेटेड लगता है तो सीम्स वेरी कॉंप्लिकेटेड एट फ्रंट मतलब कि आपको एक दम बिल्कुल पता नहीं चले है कैसे कर बट हरे चीज़ को सिंप्लिफाई करने का एक तरीका होता है वह आपको स्ट्राइक कर रहा ह म और वह आपको सोचना है आपको लाइन चाज के लिए फीयल लाइन को दिखा के समझ नहीं आता है अगर मैं नहीं का top अगर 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 इसे एज़िए तो कर सकते हैं अब तो कर सकते हैं इसा तो यह तो मतलब क्या है ये संट्र से रेडिले आपके यह तो आम से कर सकते हैं नहीं तो अपनी व्यू को चेंज करना सीखो कि एक व्यू में जो complicated दिख रहा है में भी वो दूसरे व्यू में मुझे simple दिखे तो अपनी व्यू को अब हम चेंज करते हैं तो मैंने क्या किया इसको इसको इधर से side view ड्रॉब करेंगा ठीक है इस व्यू में मेरी X-axis लेट की तरफ है ना सब्सक्राइब की तरफ है उसको एक बढ़र करो तो मैं इसको दिखा रहा हूं जैसे side view ड्रॉटीक है जैट आट से सुपर की तरफ है इस जैट एड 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 लेफ्ट की तरफ है इस एक सब्सक्राइब एड लाइन चार्ज जो है वो कहीं यहां पर है इस इस लाइन चार्ज तो है यह नहीं है तो अब टेक है और इसकी डिस्टन्स आपको यहां से पता है दिस दिस्टन्स जरूठ थी है बढ़िए आप आटे चलो यह तो मिन लाइन चार्ज को ड्रॉं कर लिया लाइन चार्ज को ड्रॉं करने से क्या होगा अब इसकी फील लाइनांस को हम आ राम से ड्रॉं कर सकते हैं फिफील ने कर दिखा देक है अंवरेबरेड़ेड़ कुंफटरिबड़ आप टॉर झाल यूर्टक्टियुटिप्टर इस सीमयें फॉर कि पॉर कॉकिन्ड रड़ीद गॉर्ट डिलगका था मुझ टॉर्टरिक्टर इस विर सब्सकर प्लान। शार फैल को कना है वो थेखैंक आपे साइड बीव में प्लेन का साइड मेंमेंशन देखोंगे यहला लिए यह तो टो आपासे प्लेफिट ड्रोकर करने हैं तो हमारी जो कुछ ऐसी है बिंटर माकिंग के लिए तो हमारा देखैं yay कुछ ऐसा कि यह वाइस कर रहा है कि फिर से बोलो कोडिनेट एक्सिस जेड गया एको वाइसेक्ट कर रहा है मतलब एसाइड को लेटके कि एसाइड को वाइसेट कर रहा है यह क्यों बोल रहा है तो साइड को बैसेट कर रहा है यह वाइसेट कर रहा है यह वाइसेट करना पड़ेगा और पर अप्षिन नहीं तुम्हें पर आप लिख लोग आपे मैंने बोला था वह इस तो यह हमारा प्लेट है तो अभी इसके थूँ हमें करनी है तो अगर आप देखोगे तो अगर मैं ऐसा सिचुएशन सोचो अगर मैं यहां से इतने ही रेडियस का एक सब्सक्राइब करता हूं इस क्रॉस सेक्षिन के तुम्हाइब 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 यह सर्कल में ने ड्रॉ किया है मतलब यह हमारे इस व्यू में सब्सक्राइब बट अगर मैं इसको एक्स्टेंड कर दूं अंदर की तरफ तो क्या हो जाएगा सिलिंडर हो जाएगा तो यह सिलिंडर का लेंथ हमें कितना चूस करना चाहिए ताकि यह प्लेट पुरा का पुरा कवर हो जाए इल ने डिको टो यह उब टो फिस्टेंगे अच्ट अभी तो यह से यह से अब इसी पो में चैनों तो इस आँड़ीन सब्सक्राइब इस आप शेन सब्सक्राइब surface of sorry which is a cylinder a cylinder of length L length L and radius radius how much is this distance is a by 2 and this distance is root 3a by 2 so this is the distance this is the radius and this radius is what is the radius? what is the radius? what is the radius? what is the radius? yes sir okay now if you notice an interesting thing please notice one more this angle is 30 and this angle also is 30 see you? see you? yes sir some people don't feel like I will try to make a diagram a little better just let me try in three dimension you have to keep a little bit of visualization you have to keep yourself strong I will try to make a little bit better just to make you feel better see how the feeling is going okay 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 यह हमारा लॉंग फ्लाइन चार्ज है क्योंकि आक्सेस के लॉंग फ्लेस्ट है यह हमारा वो स्लेंडिकल सब्सक्राइब यह हमारा वो स्लेंडिकल सब्सक्राइब यह देखो आपको समझ आ रही है भी डाएगराम तोड़ी सी यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह देखो यह देविशनक्राइब यह दिविशन अपको लडी ती तो चुर्णडर भी अमने लंग रिंटर चुस्क्राइब do you understand this और यह हमारा देखो को लाइन चार्ज है इस लाइन चार्ज है यह जो वाल है नेट फ्लक्स थ्रू वाल तो यह कितना आता इस वाल के तूम मतब सिलिंड्रिकल वाल की बात कर रहा हूं मैं उसके थू नेट फ्लक्स कितना आता चार्ज इंच्लोस डिवाद बाइपसलोग और चार्ज इंच्व्ड विडिवाद वाल की तूम मुद्स निकालना है नहीं नहीं किसके थू निकालना है लेट निकालना है अब यह प्लेट के थू जितना फ्लक्स आएगा विल दैक फ्लक्स मैच विथ दिफ्लक्स तूद इस पोशन देखो तो अगर करेगा क्योंकि जितने भी फील लाइन उस प्लेट के तूद पास करेंगे डिफिनेटली वह सिलेंडर के कव सबस्केत तूद पास करेंगे कि समझारी आपको यह दोनों में सेंट होगा है कि समझारी सबको प्लीज हां बोलिए ने तो फिर इतना तो अब देखो हमें इस सिलेंडर के तो टोटल सक्स पता है और सिलेंडर का जो क्रॉस सेक्षिन इस सरकल है वह सरकल का टोटल एंगल कितना तो टोटल को टोटल कितना एगा टोटल सर्फिस था उसका आपको क्या करना वन सिक्षी तो कर लेना ना दिए अदेस्टाइड यस सर्फ देफोर इसके तू जो फ्लक्स आएगा यहां पर आप ऐसे दिखा जिजिए गाल के तो इदर भी ध्यांड रहे इसको पनेट के तो देए समये सक्रवच देफोर खुरीध डैंपर अडटल के यहां पर चापको क्या क्या कि टिए अएगा बिएच टाटाफ मुञ जो इसkते, जएज रहे को अफूसर रहे टूसरी डाटाटल को जिएफूच झापकोर्ट रहे टिए इस तो बस आपको विजुलाइजेशन का ही बात तो फिर तो फिर अची बात है अगर बुरी है तो फिर तो ख्या करेंगे प्रसिक्षित करिए विजुलाइशन अच्छी होनी चाहिए इसतर के स्टा क्वेशन राइब के लिए ऊसर ठीक चुर अबहु आगे बचे लिए नेक्स सीकये अच्छे क्वेस्टन के मूफ करते हैं लेट उस्से है आपको यहां पेक सिटुएशन दे रखाएं यहां पे क्वाइं चर्ज माले ते प्लस क्यू ऐन और यहां पे क्वाइं च्आर्ज माईनस क्योन लिए मैनिस किल में नहीं और प्वीए स्थीलाइन उसने दिखा रहा है जो क्यूवन से ओर्रैट कर रही है क्या चुब है कि अब घुरिकी तबरिए क्यों से लिए कि अगी कि यह कि इस फील लाइन के टाइजन से निकल रहे हैं दोनों जगह से जहां पर निकला और दूसरे जहां दोनों पर एक टांजन रहा है और इस टैंजेंट का जो लाइन कनेक्टिंग चार्ज था उसके साथ एंगल फॉर्म किया यह एंगल देखा इधर से इस एंगल वोज थीटा 1 और इस एंगल वोज थीटा 2 उसने पूछा हैं से क्यू वन और क्यू टू का रेशियो कि इतना है का अपो यह बता लिए इस वह इस सबोस्ट भी फालोध समजारी क्वेश्ट कुशिन सहम्जारीय इनियारिया यह से इधे टियां रिखेगा कि यह जो ड्री टर्केस्ट धोमाग कर रखा इस वन फिल्लाइट अपी्लाइं विच ओर इनेटेश्वां क्यू अन्तर्मिनेट्स उन ग्लीण्यू अन जाट इ Q1 and terminating on Q2 has been shown answer theta 1 theta 2 की तर्म सब्सक्राइब अब आपको यह सोचना है कि अब करेंगे कैसे पहला चीज यह सोचो कि यह जो फील लाइन से यह बेंड हो रहा है है यह नहीं है फीलाइन से बेंड हो रहा है यह तो बेंडिंग हो रही है है मतलब यह फील्ड किसी एक की है यह रिजल्टेंट दोनों की है कि दोनों की ना क्योंकि अगर फीलाइन आप दिखा रहे हैं यह मतलब Q1 से Q2 के बीच में आपने फीलाइन दिखा रहा है अब एक चीज़ सोचो तो इसी लिए अगर मैं यहां पर सोचो कि मैं फील्ट की अगर बात करते हैं जैसे यहां पर एक रैंडम लोकेशन पर इसकी वजह से कि वाज़े से वाज़े से एक लोगा Wise of Q2 की वाज़े से भी सील ओवीसली यहांन पर क्योतुकी वेचल हो से भी एक नोब इन दोनों का जो फैल्पेशन सम अगर आपकर इन दोनों का एकर संब तो वह डरेफिनिटली आपका कुस्टांजन करना चाहिए मतब यह वाली टाइम जो आपको समझ आ रही क्या क्या रहा हूं है इस थीक है ना तो यह resultant field ही जो आपको दिख रही है what you are seeing is basically resultant field किसी एक का contribution उसमें नहीं है दोनों का contribution मिलाक है अब बट एक चीज़ सोचो अगर मैं किसी एक charge के एकदम जीरो विसिनिटी पे चले जाओ एकदम बिलकुल closest distance पे जो सोच सकते आप वहां चले जाओ तो क्या होगा यह जैसे यह एवन है यह एटू है and this is even vector plus e2 vector and this will be directed along the tangent directed along the tangent to the field to the field lines okay अब एक चीज़ सोचो कि जैसा मैंने बोला कि अगर माल लेते हैं यह जो पॉइंट हमने चूस किया यह-पायं कि में कि बहुत ही क्लोस होता है ऑब कर दिखा रहा हूं एहां आओ है हमालो यपन की ज़िआ होगा क्युटू से से अगर मालो में फिलक यहा पर निकाल लिए होगा तो क्या यहां पे जब आफ फील करोगे तो इसका क्यूवन का अगर फील दिखा रहे इतना बड़ा सा मैगनिचुड में यह काफी बड़ा होगा और क्यूटू का जो फील होगा वह बहुत ही छोटा होगा तो रिजल्टेंट फील्ट होगा वह अल्मोस्ट की वेज़े से है नहीं है ना समझारी आपको क्या कहरो मैं है डियू गेट दे सब्सक्राइब सेइंग तो इसके पास में अगर आप देखोगे जैसे क्यूवन के पास में अगर आप बहुत सारे लाइंस जो करते इससे अगर आप फील लाइंस ऐसे दिखाओ तो इंडिविजुली जो फील लाइंस होंगे वह ऐसे निकल रहे होंगे सबसे और यह देखो यहां पर क्लोज डिसीनिटी पर बेंडिंग नहीं होगी यह एकदम बिल्कू स्टेट लाइंस की तरह जाएंगे है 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 एक्जाट्री सेम सेनारिय अपक्र लोकेशन के पास वी होगा है तो अगया है तो एक जम सेनारी यहां पर दिखाज़को बस फील डाइंस रेडिली इंवर्ड होगा तो वह बस दिखाएंगे कलर तो यहां पर फीलाइंस अंदर के तरह दिखते हैं यह देखो बेंडिंग नहीं है पेंडिंग नहीं है कोई बट यह बोखोथ ही प्लोस विसेनिटीव है बट जब हम कोई भी एक फीलाइं जो दूर पर कंसिडर करेंगे तो यही वाली यहां से निकल रही है बेंड होके फिर उसके बाद फिर क्योंटों के पास एंटर की है कि समझा यह आपको डिडियो अंडेसांड एवरिवड़ी यह से ठीक है यह ध्यान अटना कि इंडिविजुल चार्जिस के एकदम क्लोस विसेनिटी पर कोई बेंडिंग नहीं हो रही है फिर यहां पर अगर सोचें यहां पर तो यह फीलाइ यह सुच के कि इसके बीच में जितने फीलाइन से इसके बीच में जितने फिलाइन से क्या यह सारे और कोई स्कोप यह नहीं है कि आपको बात समझाई आज सर्थ जितने भी फिलाइन देखो जो मैंने उपर वाला बेंट लाइन डॉकिया और नीचे वाला जो और दोनों लाइन तो एक दूसरे पर चले गई यह समझ में आ गया तो इन दोनों के बीच में जितने भी लाइन है वो बाहर निकल सकते हैं क्या अगर बाहर निकलते हो सकता है कि इसका मतब जितने भी लाइन से निकल रहे है इसके बीच में इन दोनों के बीच में यह पक्का है अगर इधर से निकल रहा है तो फिर डेफिनेट है उसके बीच में बुसेगा समझाई है आप सभी को असर तो मैं यह कह सकता हूं कि यहां से यह अंगल अगर थीटा वन माग चिया मैंने और यह एंगल थीटा टुए टैंजिन का एंगल थीटा वन थीटा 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 तो यह कह सकता हूं field lines field lines between theta 1 originating from originating from q1 terminates on q2 at an angle theta 2 सही लिखा है मैंने सही लिखा है अब यह सोचो कि theta 1 और theta 2 के कि लिखना हाता है यादे इस एंगल का कंसे q1 राइड 2 ऑसलोन नौ इन्ट ओप से नाइड एड़ हो यादे एक यादे एक एक यू टॉप्सलोन नौ इन्टू 1-डवास फोब दीन यह तो अबस नौ यह दो एक तो अचलन जो का तो कंचल और गया और देफो एक एक यह त य साइन स्क्वेर थीटा टू बाइटू एंड दिवैड़ेड वाइट साइन स्क्वेर थीटा वन बाइटू लिख सकते हैं यह सब को समझाई कंसे तर्ट तर्ट यहां पर अचानक से हम फ्लक्स में क्यों आ गए यहां पर हम अचानक से फ्लक्स में क्यों आ गए और अचानक से कहा है रही फीलाइस को मैजर के काउंट अफ नंबर फिलाइस के से मैजर करते हो तो अचानक से कैसे हैं मैं ठीक है पागल हो गए हो गया अचानक से ताब आता जब मैं यह सब कुछ एक्स्प्लेइन नहीं करता डिरेक्टी लिग देता यहां से बुलता कि थीटा बन से और तो फिर फ्लक्स आपका काउंट अफ नंबर अफ लाइंस को ही तो फ्लक्स कुल थे वहीं तो अभी आगे बड़े हैं आश्या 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 मार खाना थी तुम पास मेरे तो ना फिजिकल क्लास्स में होता तो अभी मार खाता इस एक और पैसिन करते हैं जैसे हैं let's say this is plus q1 कि यहां पर एक चार्ज है माइनिस ट्यूपिट एंड कि इस एक मिट रोगे मेरे को डेटा पुरा चेक करने थी कितने बॉक्स आई और एक मिट एक मिट रोगे मेरे को डेटा चेक कि इस एक चार्ज है कि एक फीलाइन दिखा रखे जो क्यों से निकल रही हो क्यों टॉटू पे टर्मिनेट कर रही है कि अपको यह बताना है कि यह फीलाइन मैक्समुम कितनी हाइट रीच किये यह आपको बताना है कि क्यों क्यों से क्यों से वाला अपको बताना है कि क्यों से क्यूंट करता हो जो लाइन उस लाइन के रिसपेट्ट में मैक्सम कितनी हाइट वह यह यह को फाइंड करनी है इसको लाइन अबी माल लेते हैं कुछ भी एक लेक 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 लिए तो इसको लाइन अबी find the maximum height attained by the field line field line shown each square box this square box can be considered as x unit in length अब कैसे करेंगे इसको कैसे करेंगे आपको बताया है मैंने देखो जहां पर maximum height है वहां पर रिजल्टेंट फिल्ल का डिरेक्शन आपको पता है क्या अब करेंगे पता है नी पता है नी पता है वरिजॉंटल होजायेगा को यह नी होगा सबस्ट तेक आट मैक्समाइट ये एक कंसर्पियूज करना आपको टेक है अट मैक्सममम हाइट इवन लेक्टर प्लसीटू लेक्टर दिस है दो बी अलॉग लाइन एयस पेडिन आपको अभी देखो क्यूवन जो चार्ज है तो यह वाले distance r1 पर depend करता और यह electric field हमारी e1 होती है ठीक है और q2 की वेज़े से अगर field calculate करते q2 की वेज़े से तो यह distance r2 पर depend करता और field का direction इधर होता तो अगर field आपको वेक्टर सम यह e1 और e2 का वेक्टर सम है अगर इधर चाहिए तो वर्टिकल कॉंपोनेंट आपको cancel कर वान है तो अगर माल लेते हैं यह angle theta 1 है और यह angle theta 2 है तो देखो यह angle theta 1 हो गई और अगर देखोगे तो यह angle theta 2 है तो इधर से directly mark कर लेते हैं तो यह हो जाएगा e2 sin theta 2 और इधर से हो जाएगा e1 sin theta 1 कि दोनों सेम होना चाहिए तो इसी को cancel कर तो अप्रान से मिल जाएगा सब्सक्राइब कर देखो अगर देखोगे तो इधर से यह आंसर आपको एल के टम्स में तो इधर से देखो यह वाली हाइट अगर देखोगे तो यह त्री एक सब्सक्राइब और इधर से यह भी देखो आपको देखो देखो त्री एक सब्सक्राइब तो इधर से यह वाली देखो यह वाली कितनी है एक दो तीन चार पाद छे साथ आट नो दस ग्यारा 11x दिख रही आपको यह से किसे 11x मैंने कांट किया बस बॉक्स कांट कर लिए तो अब आप लगे की सिन घ्राप पादेटाएं भॉक्स क्या छे किरो सिन लिख एखो पादर आट साथ गया साथ दीख और र hist को यहां से आपके पास आट्टू इस्टू आरवन यह वाली वालू मिल गई आपको इसस्टू कुव रूट हो लाएगा दिखरी आपको इसको बार लिखना पड़ेगा अब आट्टू की वालू इस रूट अच्छा यह देखो क्या एल की वालू को वहाँ पोटीनेक्स अपने इसका मतलब एक्स की वालू इंटम्स अफेल हमें पता है ठीक है ना सो अब आरवन की वालू को लिखें तो वी कन राइट इस आज आरवन कैंडी रिटन आस रूट अंडर थी एक्स का स्क्वेर अच्छा यह तो पता चली गया था ना ओरड़ी हमें आहां इसमें इसमें इ पड़ता थे तो यहां देखो कि ए एक्स की वालू कितनी थी लए 14 थी नहीं थी तो डिरेक्ली आंसर मिल गया मुझे डेटा थोड़ा से चेंज कर देना चाहिए था डेटा अच्छली मैं ऐसे दिया कि तुरंट से गल गया है एनीवेस आपको समझा गया ना इसको हटा देता है इसको इतना ही रहने नहीं अच्छाइब आज तो सारा से फ्लक्स से रिलेटेड़ी इनुन सारे कंसेट आपको सिखाए और अलग से कुछ नहीं करता है दो मेरा प्लान था और करने का बट्ट फ्लक्स में जादा टाइम लग जया था तो अधिए नहीं करता है